दोस्तों नमस्कार, यूपीपीएससी संबंधित जो है कल एक दो वीडियोस हमारे आए थे। एक पत्र जो बहुत ज़्यादा चर्चित था उसके संदर्भ में, और मैंने आपको बताया था शाम वाले वीडियो में कि ये कार्मिक विभाग और उत्तर प्रदेश सरकार से इसका कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि आयोग का खुद का ये निर्णय है, आयोग का क्षेत्राधिकार है इस पे इस पे उनको कोई प्रस्ताव भेजने की आवश्यकता नहीं। प्रस्ताव दो विषयों पे भेजा गया था, वो विषय हमने आपको बताए थे कि एक समाज कार्य डिफेंस को हटाने के, हटाने का प्रस्ताव है, उस पर अभी सरकार की अनुमति नहीं मिली है, अगर नहीं मिलती है तो दोनों सब्जेक्ट वापस आ जाएँगे। दूसरा जो बात था कि ए आर ओ से ओ लेवल हटाकर ट्रिपल सी की योग्यता करने का प्रस्ताव, ये दोनों प्रस्ताव लंबित हैं सरकार के पास, अभी तक उस पर कार्रवाई नहीं हुई है। दूसरा जो निर्णय 2019 का नोटिफिकेशन है उससे संबंधित है। आयोग ने कुछ समय पहले, आयोग ने क्या, अध्यक्ष महोदय ने कुछ समय पहले नोटिफिकेशन में यह इंगित करवा दिया था कि अब केवल तेरह गुना परीक्षा, जो प्रारंभिक परीक्षा है उसमें क्वालिफाई करवाए जाएँगे मेंस के लिए, और मेंस में केवल दो गुना क्वालिफाई कराए जाएँगे इंटरव्यू के लिए। तो जो 18 और दो तीन गुना का कॉन्सेप्ट था उसको बदल करके तेरह गुना और दो गुना पे कर दिया गया, जिसका काफ़ी विरोध हुआ, काफ़ी लोग इसके लिए कोर्ट भी जा रहे थे। उसका आधार यह था कि ये कोई भी औपचारिक निर्णय आयोग के द्वारा नहीं लिया गया था इस पे। तो अब आयोग ने चालाकी दिखाते हुए, कोर्ट में न हार हो उनकी, तो चालाकी दिखाते हुए क्या किया कि एक निर्णय लिया और आकस्मिक बैठक बुलाई, और जो प्रोसीजर होता है इनका औपचारिक निर्णय लेने का, अर्थात सदस्यों के हस्ताक्षर सहित उसी निर्णय पर हस्ताक्षर करवा लिए सभी सदस्यों को, मौजूदा सदस्यों का जो गणपूर्ति थी इनकी, ठीक है, और उसके आधार पर उस निर्णय को इन्होंने लागू कर दिया और उन सभी परीक्षाओं में लागू कर दिया जो लंबित हैं। अब सवाल यह उठता है कि क्या 2018 मुख्य परीक्षा का जो परिणाम आएगा उसमें केवल दो गुना ये क्वालिफाई करवाएँगे? और दूसरा सवाल उठता है कि आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सोलह की परीक्षा में क्या यह लागू होगा, या फिर जो नोटिफिकेशन आया था ए पी ओ के एग्जाम का, क्या उसमें यह लागू होगा? तो दोस्तों लागू हो सकता है, लागू हो सकता है, लेकिन 2018 मुख्य परीक्षा में लागू नहीं हो सकता है। उसका कारण यह है कि नोटिफिकेशन आ चुका है, उसके दो चरण हो चुके हैं, प्रारंभिक परीक्षा हो चुकी है, मुख्य परीक्षा हो चुकी है। तो रूल यह है कि नोटिफिकेशन को परीक्षा के मध्य में नहीं बदला जा सकता है। ये कई कई बार कोर्ट में मामले गए हैं, हाल ही में बिहार पीसीएस जे में देखा गया था, दोबारा परिणाम आया था, उस पाँच गुना ही क्वालिफाई करवाया, बाद में दस गुना करवाना पड़ा। कोर्ट का निर्णय आया कि बीच में मध्य में कोई भी नोटिफिकेशन बदलाव नहीं हो सकता है। तो इसी तरह 2018 में यदि ऐसा होता है तो वो कोर्ट में जाएगा और मामला फंसेगा, और फंसाने में माहिर हैं अध्यक्ष महोदय। उनहत्तर हज़ार शिक्षक जो है बेचारे जो है टहल रहे हैं, ठीक है, इतने दिनों से परेशान है, अब तक भर्ती होकर के उनको तनख्वाह भी मिल रही होती, सैलरी भी मिल रही होती फिलहाल। लेकिन आर ओ आर ओ दो हज़ार सोलह की जहां तक बात है दोस्तों, तो यह लागू हो सकता है। इसलिए लागू हो सकता है क्योंकि नोटिफिकेशन में तो चौदहवां नंबर जो दिया है, देखिए, on the basis of result of preliminary examination approximately 18 times candidate shall qualify for the main exams. तो 18 गुना बुलाएँगे, यह नोटिफिकेशन में था। इनको बस करना यह होगा, इसमें बदलाव करने के लिए नोटिफाई कर देना होगा, यही नोटिफिकेशन इसके लिए इसमें शुद्धिकरण कर देना होगा और कुछ नहीं करना है इनको, ठीक है। कि ये शुद्धिकरण करके एक आता है ना इनका नोटिफिकेशन, तो उसको नोटिफाई कर देंगे, इसमें बदलाव हो जाएगा। लेकिन जहाँ तक 18 मुख्य परीक्षा की बात है तो उसमें बदलाव नहीं किया जा सकता। अगर करते हैं तो चैलेंजेबल होगा कोर्ट में। मुझे नहीं लगता कि इस तरह की बेवकूफ़ी करना चाहेंगे। अगर करते हैं जानबूझ के तो फिर समझ लीजिए कि वो भर्ती भी काफ़ी थोड़ी सी आगे बढ़ेगी, ठीक है। लेकिन बुलाया जाएगा 3 गुना को ही। लेकिन यदि ऐसा करते हैं तो कुल मिलाकर के आपसे और पैसे खर्च करना चाहें करवाना चाहेंगे, और छात्रों के पास संसाधन ही कितने होते हैं, वो यही करता रहेगा। अब लग रहा है कि कोर्ट जाएगा, कोर्ट में ए आर ओ जैसे गए हैं लोग, इसी तरह जो है। और ये भी देखा जाता है कि कोर्ट अगर स्टूडेंट्स के क्लेम में कोई कमी पाएगा तो तुरंत निरस्त कर देगा, लेकिन आयोग के केस में पूरा जो है मौका देता है उसको अपनी गलतियाँ सुधारने का। इसी तरह काफ़ी बहुत मौका देता है कि आयोग जो है अपने आप को सही साबित करे, और सही साबित हो भी जाता है कहीं ना कहीं, नहीं होता है तो कोर्ट की नज़रों में तो हो ही जाता है। तो हमारी हमारा आपके लिए यह सुझाव है कि आप जो बदलाव हो रहे हैं उसके लिए तैयार रहें। प्रत्येक तरह के हर परीक्षा में मान के चलें कि तेरह गुना और दो गुना ही लागू होगा, जो बदलाव हो रहे हैं उसको एक्सेप्ट करते जाइए। क्योंकि न तो एक तो सरकार मूक दर्शक है, वो तो कहकर आई थी कि हम आयोग को एकदम से बदल देंगे, अब आकर कह रही कि आयोग स्वायत्त है, वो निर्णय लेने के स्वतंत्र है, उसका अधिकार क्षेत्र है, हम अतिक्रमण नहीं कर सकते। तो कह क्यों रहे थे कि हम आयोग को सुधार दें, किस बेसिस पे कह रहे थे? दूसरा कि अमिताभ ठाकुर जैसे व्यक्ति जो कि आयोग में अध्यक्ष बनना चाहते थे, जिनके आने से बदलाव हो सकता था, जिनके अथक प्रयास से सरकार ने तो बहुत प्रयास किया था कि 2016 का आर ओ ए आर ओ का रिजल्ट उसी परीक्षा के आधार पर आ जाए जो परीक्षा, जिस परीक्षा का पेपर आउट हुआ था। सरकार ने और आयोग ने पूरा प्रयास किया था, लेकिन अमिताभ ठाकुर जी की जो है आईपीएस अमिताभ ठाकुर हैं, उनका जितना धन्यवाद कह सके, उनकी जो मैडम है, वाइफ हैं, उनका विशेष योगदान रहा कि उन्होंने बिना किसी फीस के केस लड़ा और इसको निरस्त करवाया। इस रिजल्ट को अगर निरस्त करवाने में, दोबारा करवाने में किसी का योगदान है तो उन्हीं का है। तो कुल मिलाकर के कोई भी मंशा ऐसी नहीं लगती सरकार की भी कि वो कुछ ऐसा करना चाहता है, छात्रों के हित में करना चाहता है। आपकी बात कोई सुन ली जाए, यही बहुत बड़ी बात है। इसलिए और दूसरी बात है कोर्ट में जाने की, तो कोर्ट में अब लोग जाने से खतराने लगे हैं धीरे धीरे। हर कोई आपको मिलेगा नहीं कोर्ट जाने के लिए। पहले लोग चंदा वगैरह लेकर के कोर्ट जाते थे, लड़ते थे, तो अब कुछ लोग चंदा चोरी भी कर करने का जो है आदत हो गई थी, तो उन, उनके एक कहते हैं ना, गेहूँ के साथ घुन भी पिसता है। तो अब कोई इस मैटर में आगे नहीं आना चाहता, क्योंकि एक तो उसका स्वयं का समय खराब होता है, दूसरा उसके ऊपर लांछन भी लग जाते हैं। रही बात आंदोलन वगैरह की, उससे कुछ हल निकलने वाला नहीं। बहुत सारे आंदोलन हुए चार पाँच सालों में, आपने देखा कुछ नहीं हुआ और कुछ होने वाला नहीं है। न तो उस लेवल पे लोग आ सकते हैं, ये तय है कि वो बहुत बड़े बड़े मैटर्स हुए बीच में, उस लेवल पे लोग नहीं आ सकते हैं। उस लेवल पे यदि लोग आ जाएं तब तो बात ही कुछ और हो जाए। इसलिए हमारा सुझाव है कि आप बदलाव को स्वीकार करें, उसी अनुसार कार्य करें, उसी अनुसार पढ़ाई करें, समय न बर्बाद करें। सबके लिए बदलाव है, आप ही के लिए अकेले नहीं है। सब उससे प्रभावित हो रहे हैं। जो लोग आंदोलन की सोच रहे हैं वो भी बैठकर पढ़ाई करें, क्योंकि आपके साथ कोई नहीं आने वाला है, सब घर बैठ के पढ़ाई करेंगे। तो इसलिए आप भी अपना समय न बर्बाद करें, वक्त न बर्बाद करें और पढ़ाई करें। और कोई विशेष सूचना होगी तो हम ज़रूर आपको जो है वीडियो के माध्यम से बताएंगे, लेकिन हमारा यह अनुरोध है कि आप लोग भी रिक्वेस्ट करें कि जो चीज़ें हैं वो साफ़ कर दी जाएं। बस जो चीज़ें हैं, जो बातें हैं वो साफ़ कर दी जाएं, किस किस परीक्षा में लागू होगा, ठीक, ये साफ़ कर दी जाएं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।